नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यूपी जीडीएस और जो उत्तराखंड का जीडीएस का फॉर्म आया है दोस्तों उसके बारे में। देखिए दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे आपको आपका टेंथ में कितना अगर percentage है तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। आपको पता है कि दोस्तों इसमें एग्जाम तो होने वाला नहीं है। हम इस वीडियो में यही बात करेंगे, हर एक कैटेगरी चाहे ओबीसी हो, एससी हो, अनरिजर्व कैटेगरी हो, सारा कैटेगरी का अगर मैट्रिक में आपका यानी टेंथ में कितना percentage है ताकि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। और देखिए दोस्तों सिलेक्शन होने के बाद आपको काम क्या करना पड़ता है उस पर भी डिस्कस कर लेंगे, सैलरी कितनी मिलेगी, सारा कुछ वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर नए हो तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करके bail आइकन दबा दें। चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और सारा कुछ बेसिक डिटेल से लेकर सारा आपका कटऑफ और दोस्तों जो टेंथ का percentage है वो और साथ ही साथ job profile भी बात कर लेते हैं।
तो job profile और कटऑफ बताने से पहले जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पोस्ट का नाम है इंडिया पोस्ट जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में वैकेंसी निकली हुई है। भरने का डेट दोस्तों जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं कब से है। देखिए 23 अगस्त से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और 23 दोस्तों अगस्त से लास्ट डेट की अगर बात करें 23 तारीख से स्टार्ट है और इसका एक महीने तक यानी 22 सितंबर तक ये फॉर्म भर सकते हैं आप, ठीक है। देखिए एज की बात करें अठारह से चालीस साल एज मांग रहा है, ठीक है। जल्दी से आपको अप्लाई कर देना है। लास्ट में देखिए सर्वर स्लो हो जाता है, फॉर्म भरने में दिक्कत हो सकता है, अभी जाकर आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे देखिए फ़ी की, सबसे पहले जनरल ओबीसी का सौ रुपये है, बाकी कैटेगरी का एक भी रुपये नहीं लगने वाला है, फीमेल का भी एक भी रुपये नहीं लगेगा। कटऑफ पे भी बात करेंगे, एज का जैसा अठारह से चालीस साल है दोस्तों और छूट भी होता है एज का, ठीक है। देखिए अड़तालीस सौ पैंतालीस पोस्ट की संख्या है दोस्तों, ठीक है। एज कब से काउंट होगा, लिमिट तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस तक आपका एज मिनिमम अठारह और मैक्सिमम चालीस साल होना चाहिए, ठीक है। एज का छूट अलग है, ठीक है। पाँच साल एस सी एस टी का छूट मिलता है दोस्तों, ओबीसी का तीन साल का मिलता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। टेंथ पास है आपका, इसमें कोई एग्जाम है नहीं। यहाँ पर देखिए उत्तर आ, उत्तर प्रदेश में कितना सीट है वो दिया गया है, कैटेगरी वाइज कितना सीट है और उत्तराखंड में कितना है। उत्तर प्रदेश में ज़्यादा सीट है दोस्तों, ठीक है। अब दोनों का मैं कटऑफ बताऊंगा, दोनों राज्यों का अलग अलग, तो ये बेसिक डिटेल्स हो गया, ठीक है। चलिए कटऑफ पर बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों उसके अलावा अगर बात करें तो आपको लोकल लैंग्वेज की जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। यूपी का और दोस्तों उत्तराखंड का लोकल लैंग्वेज क्या है, हिंदी है, ठीक है। हिंदी तो मिनिमम सभी को आता होगा मैक्सिमम, मतलब जो साउथ का रहने वाले बच्चे देख रहे हैं अगर वीडियो तो उनको हिंदी आना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी बोलना आना चाहिए, लोकल लैंग्वेज, ठीक है। देखिए दोस्तों अब सवाल ये उठता है, देखिए इसमें बहुत ज़्यादा फॉर्म भराया गया, देखिए क्योंकि इसमें आपको पता है कि टेंथ पे एग्जाम तो होने वाला है नहीं, टेंथ लेवल पर होगा, ठीक है। एग्जाम तो है नहीं, तो किस बेसिस पर फाइनल सिलेक्शन होगा दोस्तों, टेंथ के percentage के अनुसार पर। अगर आपका percentage दोस्तों अस्सी है तभी आप अप्लाई कीजिएगा। देखिए सौ रुपये भले पैसे कम लग रहे हैं, सौ रुपये लग रहे हैं, बाकी जो S C S T category है उनका तो लग ही नहीं रहा है और फीमेल का लग नहीं रहा है, ठीक है। देखिए अस्सी परसेंट पे ही सिलेक्शन होगा, क्योंकि टेंथ percentage पे ही दोस्तों इसका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। देखिए मैं पहले बात कर रहा हूँ उत्तराखंड का, उसके बाद यूपी का बात करूँगा। अगर आप एस सी कैटेगरी है या एस टी कैटेगरी हैं, अस्सी परसेंट है तो अप्लाई कर दीजिएगा, आपका सिलेक्शन होने का नब्बे परसेंट तक चांस बनता है, ठीक है।
फीमेल कैंडिडेट पचहत्तर है तब भी अप्लाई कर दीजिएगा, तब भी आपका सिलेक्शन का चांस है, ठीक है। ओबीसी और जनरल कैटेगरी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो पचासी से कम होने वाला नहीं है टेंथ में percentage अगर है तभी आपका सिलेक्शन होगा। दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो बनाकर हम ये भी बता देंगे कि प्रीवियस ईयर जो कटअप गया था अलग अलग जो सर्किल होता है दोस्तों उसमें कितना जाता है, ठीक है। तो इतना परसेंट पे ही दोस्तों उत्तराखंड वाले को आने वाला है। देखिए किसी को बहुत ज़्यादा लग रहा होगा, देखिए ज़्यादा नहीं है दोस्तों, इससे भी बढ़ सकता है, ठीक है। मैं बता दूंगा नब्बे परसेंट पर जाता है दोस्तों, क्योंकि इसमें एग्जाम होता नहीं है। job profile भी बताऊंगा। अब बात करते हैं यूपी की। यूपी के कितना, अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं और दोस्तों ईडब्ल्यूएस हैं, ठीक है, और ओबीसी हैं, ठीक है, तीनों कैंडिडेट का मैं एक साथ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आपका कम से कम पचासी परसेंट है टेंथ में दोस्तों, तभी आपका सिलेक्शन होगा। देखिए मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, पचासी से कम है तो सौ रुपये बर्बाद करने से कोई फ़ायदा है नहीं दोस्तों, ठीक है। आपको मतलब फॉर्म भर देना, बर्बाद करने से कोई फ़ायदा है नहीं, तभी अप्लाई कीजिएगा। अगर आप जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट नहीं है तो आपका दोस्तों अस्सी परसेंट, देखिए यूपी में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, हालांकि उत्तराखंड में भी होता है, तब अप्लाई कीजिएगा। बाकी जो कैटेगरी है, ठीक है। फीमेल का जैसे कि मैंने बताया दोस्तों आपका पचहत्तर परसेंट है तब आपका सिलेक्शन हो सकता है। फीमेल में बहुत कम दोस्तों जो छात्राएँ अप्लाई करती है, तो इतना दोस्तों आपका क्राइटेरिया होना चाहिए, percentage होना चाहिए, ठीक है। तो आप समझ गए। देखिए अब दोस्तों देखिए बात करते हैं, इससे पहले देखिए एक वैकेंसी आया था दोस्तों, उसका बिहार का और महाराष्ट्र का ग्रामीण डाक सेवक का। अब उसका फाइनल रिजल्ट मतलब मेरिट नहीं बना है, क्योंकि एग्जाम तो होता नहीं, मतलब जो टेंथ का percentage पे ही मेरिट जो बनता है उसका भी आया नहीं है, ठीक है। और दोबारा रीओपन हुआ था, ठीक है, उसका आने की संभावना एक दो महीने में आ जाएगा। अब देखिए अब job profile काम क्या करना पड़ता है, देखिए नाम से जैसे दोस्तों आपको स्पष्ट है कि जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक, देखिए ग्रामीण इलाकों में दोस्तों जीडीएस का जैसे मतलब मान के चलिए ग्रामीण जो इलाका है उसमें दोस्तों पोस्ट ऑफिस है, ठीक है। तो वहाँ पर दोस्तों तीन चार प्रकार के काम होते हैं। एक हायर लेवल का काम है दोस्तों, देखिए कंप्यूटर में जितने आंकड़े होते हैं दोस्तों, जैसे कि मतलब कोई चिट्ठी आया, कोई मनी ऑर्डर आया, उससे संबंधित काम आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक होता है जो फाइल वगैरह होते हैं उसका संग्रह करना, एक जगह इकट्ठा करना, कोई काम है तो उसका कोई ढूंढ कर लाना है, वो काम होता है। एक दोस्तों होता है सबसे नीचा काम, मतलब कोई काम छोटा और बड़ा नहीं होता दोस्तों। देखिए डाकिया का काम क्या होता है, चिट्ठी पहुंचाना घर घर, जहाँ जहाँ से मतलब पोस्ट आया तो वो एक काम आपको करने को मिल जाएगा। तो पोस्ट वाइज इसमें काम होता है। तो आपने काम समझ लिया क्या है, एक कंप्यूटर संबंधित कार्य, जितना भी दोस्तों फाइल है उसका निपटारा करना, एक मतलब जैसे कैसे होता है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए कंप्यूटर संबंधित कार्य आपने जान लिया, ठीक है, आसान से काम है। मेन काम क्या है दोस्तों, देखिए आपका जो फील्ड में काम करना है, जो डाकिया जिसको बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, तो वो थोड़ा सा मुश्किल काम है, धूप वगैरह में बारिश में काम करना पड़ जाएगा आपको, ठीक है। एक होता है फाइल, ऑफिस में बैठे रहिएगा, फाइल से निपटारा का काम, फाइल इधर से उधर लगाना, कोई फाइल गुम हो गया तो खोज के लिए आना, ये सब काम है। दूसरा तो कंप्यूटर से संबंधित कार्य है ही, ठीक है। तो ये सब दोस्तों आपको बेसिक काम करना पड़ता था सकता है, ठीक है। देखिए अब सैलरी कितना मिलेगा, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल। देखिए इसमें सैलरी कितना मिलेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल। देखिए सैलरी इसमें ज़्यादा नहीं मिलता। शुरुआती अगर सैलरी के दोस्तों हम बात करें तो देखिए दस हज़ार रुपये, ठीक है, दस हज़ार रुपये सैलरी शुरुआती मिलेगी और फिर बारह हज़ार कुछ कोई पोस्ट में मिलेगा जो हायर पोस्ट है, ठीक है। दस से बारह हज़ार मान के चलिए। देखिए दस से बारह हज़ार में आपको गुजारा करना होगा। हालांकि दोस्तों यह लाइफ टाइम के लिए नहीं है, जैसे जैसे आप काम कीजिएगा दोस्तों वैसे वैसे आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। कहने का मतलब क्या है, एक साल दो साल आपका काम करते हुए हो जाएगा, एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो सैलरी बढ़ के पंद्रह हज़ार हो जाएगी, बीस हज़ार हो जाएगी, पच्चीस हज़ार तक हो सकती है दोस्तों। तो अच्छा खासा सैलरी है, ठीक है। तो आपको अप्लाई कर देना है दोस्तों। और अच्छा खासा सीट भी है दोस्तों, ठीक है। कुछ नहीं, सौ रुपये देखना नहीं है दोस्तों, ठीक है। तब भी अप्लाई कर दीजिएगा। एज लिमिट मैंने ख्याल से सभी का एज होगा मिनिमम मैक्सिमम तो दोस्तों चालीस साल मांग रहे हैं, दो साल छूट है, पाँच साल वो भी एस सी एस टी का छूट होता है, ठीक है। और जो दिव्यांग है उनको दस साल का छूट होता है। कैटेगरी वाइज सीट हमने बता दिया, ठीक है। सर्कल थ्री का है दोस्तों, सैलरी बता दिया, job profile बता दिया। कोई सवाल पूछना है दोस्तों वीडियो के रिगार्डिंग, ठीक है, तो उससे आप पूछ लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो यही आपको बताना था दोस्तों। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए, सरकारी जॉब का कोई भी अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। देखिए दोस्तों, पहले हम वीडियो बोर्ड के माध्यम से बनाते थे, हालांकि मैं दिल्ली में शिफ्ट हो गया तो हालांकि यहाँ पर भी दोस्तों आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा बोर्ड के थ्रू, ठीक है। फेस वाला वीडियो थोड़ा सा समय लग रहा है दोस्तों, ठीक है। दो चार दिन में सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएगी, साफ हो जाएंगी, ठीक है। अपना दोस्तों बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।